सत्ते और अहिंसा के रास्ते पर चलकी तुमने ही बा करुणा और दया का अर्थ समझाया है क्या होता है स्वभिमान किसे त्याग कहते हैं और किसे सेवा तुमने ही बा आचरण में ढाल ये समझाया है बा तुम राश्ट्रु माता हो ये है कस्तूर्बा गांधी इनके बारे में गांधी जी ने कहा था अहिंसा का संदेश कस्तूर्बा से सीखा जा सकता है कस्तूर्बा के बिना अहिंसा के प्रयत्नों और आत्म सईयम में मैं सफल नहीं हो सकता था भारत के इतिहास में अमर है कस्तूर्बा गांधी आजादी की जंग में अंग्रेजों के अन्याय के खिलाफ चलाए गए सत्या ग्रह आंदोलनों में बाकी भूमे का विशेश महत्वपोन रही है उन्होंने बहुत कष्ट सहे जेल गए समाज सुधार के कारियों में सक्रिये रूप से योगदान दिया हरीजनों के उद्धार के लिए उन्होंने गांधी जी के साथ साथ प्रयास किये बाका जन्म 1879 में गुजरात के पोरबंदर नगर में हुआ इनका नाम रखा कस्तूर बेन माकन का पड़िया बचपन में मा छांसी की रानी की कहानी कस्तूर को अकसर सुनाती कौन जानी कस्तूर के स्वभाव में निडर्ता और साहस के गुण महीं से आए हो कस्तूर के पिता मोहनदास करमचंद गांधी के पिता श्री करमचंद गांधी के परम मित्र थे इन दोनों ने कस्तूर और मोहनदास जो लगभग हम उम्र थे उनका विवाह करा दिया इस तरह अपनी दोस्ती को और मजबूत बनाया विवाह के बाद मोहंदास कस्तूर पर कुछ ज्यादा ही निग्रानी रखने लगे कस्तूर कहां जा रही हैं किस से मिल रही हैं और क्यों पर कस्तूर को ये बिलकुल मन्जूर ना था उन्हें अपने आप पर पूरा भरोसा था और वे एक द्रिड इच्छ शक्ती वाली स्त्र थी थी वे अक्सर मोहंदास को उनके अनुचित स्वभाव के प्रती सचेत करती उनके पोते श्री अरोन गांधी ने कस्तूर्बा पर लिखी किताब दफ फॉर्गॉटन बुमन में लिखा है मेरी दादी स्वतंत्र थी उन्होंने किसी को भी स्वयम पर आदेश देने का अधिकार नहीं दिया अपने पती को भी नहीं हाँ उनका धंग समझोता पर रख होता था चुनौती भरा नहीं यानि की बाद जब तक किसी बात को अच्छी तरह से समझ नहीं लेती थी तब तक वो उसे स्वयकार नहीं करती थी बाकी अपनी जिंदगी थी जिसे उन्होंने अपनी तरह से जिया भी वे एक अच्छी पत्नी बनना चाहती थी मगर अपने स्वाभिमान और अपने सम्मान की रक्षा करते हुए सन 1888 में कस्तूरबाई एक बेटे की मा बनी जिसका नाम रखा हरी लाल और फिर बाद में उनके तीन बेटे और हुए मनिलाल रामदास और देवदास सन 1893 में गांधी जी को एक के सुलजाने के लिए दक्षण अफ्रीका जाना पड़ा महा के प्रवासी भारतियों को पुली कहकर पुकारा जाता था गांधी जी को ये नागवार गुजरा इस रंग भेद के विरोध के लिए उन्होंने महीं रहने का निश्चे किया और बा और बच्चों को भी साथ ले गए उन दिनों दक्षण अफ्रीका की सरकार ने एक कानून पास किया जिसके अनुसार हिंदू विवाह को वैद नहीं माना गया क्योंकि हिंदू विवाह इसाईयों के विवाह की तरहा रजिस्टर में दर्ज नहीं किया जाता था गांधी जी ने महां की महिलाओं को इसके खिलाफ सत्या ग्रह आंदोलन करने की राय दी इस आंदोलन का नेत्रित्व कस्तूरवा गांधी ने किया उनके साथ महां की हिंदू पार्सी मुस्लिम अमीर गरीब सभी महिलाएं शामिल हुई और जेल गएं कस्तूरवा को तीन महीने का कारावास मिला अंत में वहां की सरकार को इस कानून को रद करना पड़ा ये गांधी जी ने वकालत के लिए कारयाले खोला इसी जगा के बहरी इलाके में एक मकान लिया अपनी ग्रिहस्ती बसाई दक्षण अफरीका के भरतियों को एक जुट करने के लिए कस्तूरवा और गांधी जी ने नेटाल की राजधानी डर्बन के पास फिनिक्स में एक बस् यहां कई भरतिये परिवार परिश्रम कर शांती से रहने लगे सन 1915 में गांधी जी के साथ सारा परिवार भारत लोटा उनका शांदार स्वागत किया गया उन्होंने एहमदबाद में पहले कोचरब और फिर साबरमती आश्रम की स्थापना की बापू ने बा को आश्रम के संचालन का कारेभार सौपा आश्रम में बा हर एक की सुख सुविधा का ध्यान रखती वहां सबके काम बटे हुए थे सफाई का, पशुओं की देखभाल, रसोई, बच्चों की पढ़ाई, व्यवसाइक शेक्षा और बागबानी का एक बार साबरमती आश्रम में गौशाला में काम करने वाले लोग कहीं और चले गए अब गौशाला का काम भी आश्रम वासियों को बाट कर करना था बाप भी गौशाला पहुची और मैनेजर से कहने लगी मुझे कुछ काम क्यों नहीं बताते महा की विवस्था करने वाले सोचने लगे भला बा को क्या काम बताएं मैनेजर ने कहा जी हाँ मैं वही सोच रहा था कि आपको क्या काम बताऊं बा ने कहा गायों के लिए गवार नहीं दलने है क्या लाव लाव मुझे दो और बा गौार ले जाकर चक्की पर बैड गई और गाते गाते गौार दलने लगी तो बा में काम के प्रती ऐसी लगन थी बा को एक भजन बहुत प्रिये था भजमन राम चरण सुखदाई साबरमती और सेवा ग्राम आश्रम आज के भारत के दर्शनीय स्थल है आश्रम गांधी जी और बा की कर्म भूमी रहे हैं जिसमें जाती भेट से परे अमीर गरीब सब तरह के लोग रहते थे उस समय जब देश में चुआ चूत का जहर तेजी से फैल रहा था बा ने गांधी जी के साथ सशक्त ढंग से हरीजनों की दशा सुधारने में सहयोग दिया आश्रम में हरीजनों को समिलित किया गया बा और बापु ने एक हरीजन बिटिया लक्षमी को गोद लिया उसका पालन पोशन किया बा ने रूडियों को त्याग कर समाज के सामने एक नया उदाहरण प्रस्तुत किया। कस्तूरवा, कांधी जी के साथ भारत में हरीजनों के उद्धार के लिए चंदा एकठा करने के लिए जगाह जगाह खूमी। उन्होंने भारतवासियों से हरीजनों के प्रती अपने विचारों को छोड़ने की अपील की। पंजाब में आयोजित एक सभा में उन्होंने कहा। हरीजन आंदोलन अब हमारी जिन्दिगी का हिस्सा बन गया है। ये हमारे दिलों पर गहराई से चा गया है। इसके बिना हम धर्म और सच्चाई के रास्ते पर एक कदम भी आगे नहीं बढ़ सकते। छूआ छूद के पाप को हम सिर्फ त्याग और सेवा से धो सकते हैं। बा हर सत्याग्रह आंदोलन में बापू के साथ बढ़ चड़कर हिस्सा लेती थी। अपनी सुख सुविधा का उन्होंने कभी ध्यान नहीं रखा। गांधी जी ने लिखा था। मेरे हर राजनीतिक संगर्ष में वो मेरे साथ होती थी। वो सच्ची शिक्षा का एक उधारन थी। बा ज्यादा तर बापू के साथ रहती। जब भी कभी लंबी यात्रा का सवाल आता तो बा का सबसे छोटा विस्तर और सबसे छोटी अटैची होती। बापू ने कहा था। बा हम सब को हराती हैं। इतना कम सामान और इतनी कम जरूरत किसी दूसरे की नहीं है। मैं साथगी का इतना आगरह करता हूं फिर भी मेरा सामान बा से दुगना है। सन 1917 में बा और बापू को बिहार के एक इलाके चमपारण बुलाया गया। क्योंकि उस समय के कानून के अनुसार महा के किसान अपनी ही जमीन के एक तिहाई भाग पर नील की खेती करने के लिए मजबूर थे। नील बागान के मालकों दौरा इस खेती का उन्हें बहुत कम मूले दिया जाता था जिससे महा गरीबी बढ़ती जा रही थी। दरसल नील के पोधों की जड़ें बहुत गहराई तक चली जाती हैं जिससे वे मिट्टी की सारी उपजाउशक्ती खीच लेती हैं और फिर इस पर धान नहीं उगाया जा सकता। बा और गांधी जी ने उस समय इसका विरोध किया। चमपारण आंदोलन सफल रहा। बा ने चमपारण के भीती हरवा गाउं में अपने लिए एक कुठिया बनवाई जहां वे बच्चों को पढ़ाई के साथ साथ सफाई से रहना भी सिखाती थी। महा बेहद गरीबी थी। इसका एक ही कारगर उपाए गांधी जी को नजरा रहा था। वो था चर्खा चला कर सूथ कातना और उस से तैयार की गई खादी के वस्त्र पहनना। बा और गांधी जी चर्खा चलाना और खादी पहनना स्वराज के महत्पपोन साधन मानते थे जवाहरलाल नहरू ने खादी को आजादी की वर्दी कहा था बा और गांधी जी स्वयम भी नियमित रूप से चर्खा चलाते और सूत काते थे आम जन को गरीबी से उबारने के लिए बा और गांधी जी ने घर घर चर्खे का संदेश दिया जिस से तन भी ढके और आमदनी भी हो चर्खा हमारे देश की प्रगती का प्रतीक बना उस समय का एक प्रचलित चर्खा गीत भी है बीष्टरिद दीन दुख तारी यद जाहो करना उप्धा तो चर्खे का प्रोप्रचा बेहनों खा दी सब नर्नारी इस तरह देश में हर जगा अन्याय के खिलाफ आवाज उठाने में बा निरंतर सत्या ग्रहे आंदोलनों से जुड़ी रही सन 1918 में गुजरात के खेड़ा इलाके में अकाल पड़ा उस समय जमीन के मालिकों ने सरकार से लगान माफ करने की अपील की सरकार टस से मस नहीं हुई इसके विरोध में बा और गांधी जी ने स्वयम सेवकों के साथ सत्या ग्रह किया गांधी जी गिरफतार किये गए पर बा का होसला बना रहा इस अफसर पर महिलाओं की भूमी का क्या हो इस बारे में बा ने संदेश दिया भाईयों और बहनों हमारे पुर्षों ने सत्य के लिए जो लड़ाई छेरी है हमें उसमें उत्सहा प्रदान करना चाहिए अंग्रेश सरकार अगर हमारी जमीन जब्द करना चाहती है तो करने दीजिए लेकिन लगान का एक पैसा देकर जूटे ना बनिये हमें सरकारी नौकरों से डर ना मानकर धीरज रखना चाहिए अपने भाईयों पतियों और पुत्रों को हिम्मत बंधानी चाहिए स्वराज बाने के लिए इन मुश्किलों का सामना तो करना ही होगा सन उन्निस सो बीस और फिर शुरू हुआ सारे देश में गांधी जी के नेतरित्व में असहयोग आंदोलन जिसमें जनता से सरकारी नौकरी और स्कूल कॉलिज छोड़ने का आहवान किया गया विदेशी कपडों का बहिशकार किया गया इस आंदोलन में गांधी जी गिरफतार किये गए गांधी जी छै साल के लिए बंदी बनाये गए जब जब गांधी जी गिरफतार किये गए बा ने उस जगा के सत्या ग्रह का मोर्चा संभाला वो गांधी जी की आनुपस्थिती में लोगों में स्फूर्थी का संचार करती थी उनका मनुबल बढ़ाती थी ऐसे में उन्होंने लोगों को कभी भटकने और निराश होने नहीं दिया वे कभी रचनात्मक कारेयों में लगीं कभी जेल गईं लेकिन साहस कभी नहीं छोड़ा उन्होंने अपने देशवासियों से अपील की मेरे प्यारे देशवंदूओं और बहनों मेरे पती को छे वर्ष की साधारन सजा हुई है मैं कुछ इस्थे और बेचैन ज़रूर हुई हूँ परम धैवे रखेंगे इस कठोर सजा का हमारी सबस्ते पहला उत्तर ये होना चाहिए कि सभी इस्त्रिया सूथ काटना और सर्खाचलाना अपना परम कर्टवे समझे सभी इस्त्री पुवश विदेशी कपरा स्याग दे सभी व्यपारी विदेशी कपरे का व्यपार छोग दे तो क्या है हमारे साथ? स्वतंत्रता के संघर्ष से महिलाओं को जोडने का मुख्य श्रे कस्तूर्वा को जाता है सन 1928 में सरकार ने गुजरात के बार्डोली जिले में 22 प्रतिशत लगान बढ़ाने की घोशना की किसानों ने सरदार वल्लब भाई पटेल के निद्रित्व में सत्या ग्रह शुरू किया अंत में सरकार को लगान वृद्धी को रोकना पड़ा इस आंदोलन में कस्तूर्वा के अहवान पर पहली बार महा की महिलाएं सत्या ग्रह में शामिल हुई थी स्त्री शक्ती को सामने लाने में कस्तूर्वा को अद्भुत सफलता मिली और इस आंदोलन की जीत हुई नमक कानून भंग करने के पीछे गान्धी जी का मकसद था आम जनता को आजादी की लड़ाई से जोड़ना और ऐसा हुआ भी इस आंदोलन से सारा देश जुड़ गया सन 1930 में जब गान्धी जी डांडी यात्रा तै करके नमक जैसी बेहत जरूरी खाने की चीज़ पर कर लगाने के विरोध में समुद्र के किनारे से मुठी भर नमक उठा कर नमक कानून भंग कर रहे थे तब कस्तूरबा स्त्रियों को साथ लेकर शराब बंदी के लिए दुकानों पर धरना दे रही थी बा के नाम में कुछ ऐसा खिचाफ था कि छावनी में सैक्डों बहने शामिल हो गई उनको हिम्मत और प्रेणना बा से मिली नतीजा ये हुआ सूरत की सभी शराब की दुकाने बंद हो गई सरकार ने उनके महा रहने पर पाबंदी लगा दी कस्तूरबा की रहनुमाई पर उन्होंने मंडवे बांध कर अपनी छावनिया डाली अंग्रेजी सरकार ने उनकी सभी चीजें जब्त कर ली थी इस अबसर पर उन्होंने कहा हम चटाईयों के जोपडों में रहेंगे और मिट्टी के बरतन रखेंगे फिर देखें वो क्या ले जाते हैं ऐसा अदम में साहस्था कस्तूर्बा में नमक कानून भंग करने के आंदोलन में बापु गिरफतार हुए देश सेवकों पर लाठियां बरसाई गए बा ने घायल स्वैम सेवकों का उपचार करवाया और उनकी बहदरी की भरपोर सराहना की मुझे उम्मीद है कि मेरे जो देश भाई धरासना की करून कहानी सुनेंगे वे वाइसरोय के काले कारनामों का विरोध करने के लिए दुगने उत्साह से करना देने की मुहीम चलाएंगे और साथ ही शराब बंदी का वविदेशी कपड़े का बहिशकार का काम जारी रखेंगे सन 1932-33 में बा का ज्यादतर समय जेल में ही बीता बा जेल में भी डाइरी लिखती थी जिससे पता चलता है कि वे समय की जबरदस्त पाबंद थी उनकी पारिवारिक डॉक्टर डॉक्टर सुशीला नईयर ने अपनी पुस्तक हमारी बा में लिखा था दक्षण अफ्रीका और यहां की आजाली की लडाई में वे कई बार जेल गई थी पर उन्होंने ये कभी नहीं दिखाया कि वे कोई असाधारन काम कर रही है देश के लिए अपनी इच्छा से घरीबी को अपनाया सब सुक साधन छोड़े उनका त्याग इतिहास में सदैव दर्ज रहेगा पहले मेरे साथियों को छोड़ो फिर मुझे छोड़ना दूसरों के बारे में पहले सोचना बा का स्वभाव रहा है जीवन के हर मोड पर बा ने गांधी जी का साथ दिया वे दोनों एक दूसरे के पूरक थे, मित्र थे, आदर्श गुरू थे इन्ही दिनों बीजलपूर जलालपूर परिशत के अध्यक्ष बद पर बा को सम्मानित किया गया इस अबसर पर बा ने कहा अपने देश के इतिहास के एक बहुत नाजुक मौके पर आज हम यहां इकठा हुए हैं इस वक्त मुझे एक ही बात कहनी है कि आप आपस के जगडों को भूल जाएए इस मौके पर सब एक हो जाएए अबबा बापू की गैर हाजरी में अपने हर करतब्वे को दुगने वेक के साथ पूरा कर रही थी तभी गुजरात के एक इलाके बोर्सत से तार आया उस पर लिखा था हमें कस्तूर्बा के साथ की जरूरत है ये तार उन महिलाओं की तरफ से था जिनके पतियों बहादूर किसानों ने सरकार को लगान देने से मना कर दिया था और जिसके फल स्वरूप उन्हें जेल जाना पड़ा था बीमार होते हुए भी बा महा पहुँची और उन्होंने इन औरतों का होसला बढ़ाया ऐसा लगता था जैसे बा जल्दी से जल्दी हर समस्या का समाधान कर देना चाहती थी सन 1942 अब बारी थी आजादी के लिए अंतिम लड़ाई की गांधी जी ने अंग्रेजों भारत छोड़ो का प्रस्ताव पास किया करो या मरो जन जन का नारा बन गया बा महिलाओं के जत्थों के साथ जुलूस में शामिल हुए उन्होंने कहा करो या मरो का मंत्र मेरे दिल पर छप चुका है अब किसी और चीज की जरूरत नहीं इस अबसर पर सभी को करो या मरो के छपे हुए कागज अपने कपड़ों पर लगाने के लिए बाटे जा रहे थे बा तो आजादी की लड़ाई के रंग में पूरी तरह रंग गई थी बापू गिरफतार किये गए बा उस नियत स्थान पर पहुँची जहां बापू द्वारा भाशन दिया जाना था पर बा भाशन नहीं दे पाई उन्हें भी बंदी बनाया गया और आगाखा महल में ही नजरबंद कर दिया गया 18 महीने का जेल का जीवन बा का बूढ़ा थका शरीर जेल नहीं सका कस्तूर्वा दिवंगत होई इस अवसर पर बापू ने कहा था जैसे जैसे मेरा सार्वजनिक जीवन उज्जुल बनता गया वैसे वैसे बाख खिलती गई और पुखता विचार के साथ मेरे काम में समाती गई हमारा संबंध अच्छे मित्रों का बना बा के बिना मैं जीवन की कलपना नहीं कर सकता उसकी मृत्यू से जो जगा खाली हुई है वो कभी नहीं भरेगी बा आज भी जीवित हैं हमारे मन में सुप्रसिद्ध फिल्म निर्माता एटनबुरों ने गांधी फिल्म बनाई परदे पर बा एक बार फिर सजीव हुई उन्होंने बा के बारे में लिखा था बा एक असाधारन स्त्री के रूप में प्रसिद्ध हैं वित्याग, साहस और अविश्वसनी रूप से गांधी जी की सबसे अधिक समर्पित शिश्या होने के साथ साथ मैं उनकी देख भाल करती थी और बहुत प्रभावी आलूचक थी कस्तूर्वा, साहस, सरल्टा, स्त्री शक्ती और स्त्री मुक्ती का प्रतीक हैं कस्तूर्वा की स्प्रती सदै हमारे साथ रहें आये इसी आशा और विश्वास के साथ हम सब आगे बढ़ने का संकल्प करें यही बाको हमारी सच्ची श्रद्धानजली होगी कर दो यही बाको यही बाको हमारे साथ लगाए कर दो प्रती है कर दो दो आगे बाको हमारे सब्सक्राए झाल झाल